नेता प्रतिपक्ष Vijay Sinha हमारे साथ हैं। सर, जी ट्वेंटी डिनर में राष्ट्रपति भवन में नीतीश कुमार बहुत गर्मजोशी से पीएम मोदी से मिले। पीएम मोदी ने उनकी मुलाकात अमेरिकी राष्ट्रपति से कराई। उसके बाद जीतन राम मांझी का बयान आता है कि नीतीश NDA में आ सकते हैं। ललन सिंह जदयू के जो अध्यक्ष हैं, वो India गठबंधन के चौदह सदस्यीय समन्वय समिति के सदस्य हैं। वहाँ उनको दिल्ली बैठक में जाना था लेकिन नहीं गए, अचानक वो बीमार पड़ गए। उसके बाद नीतीश जब दिल्ली से आए थे तो अपने पार्टी नेताओं के साथ भी दो दिन बैठक की है यहाँ पर पटना में। तो अब कई तरह के कयास लग रहे हैं, क्या नीतीश के लिए NDA के दरवाजे खुले हुए हैं या नीतीश और जदयू जानबूझकर राजद पर दबाव डालती है ये दिखाकर कि हम लोग बीजेपी की तरफ जा सकते हैं और हमारी बात आप नहीं मानिए?
देखिए, अब इस विषय का कोई मीनिंग नहीं रह गया है। बिहार बदलाव की ओर कदम बढ़ा चुका है। भारतीय जनता पार्टी हमारे देश के प्रधानमंत्री जी एक राष्ट्र श्रेष्ठ राष्ट्र के रूप में लोकतंत्र के सबसे बड़े रक्षक और सेवक के रूप में सभी अलग अलग विचारधाराओं का भी सम्मान करते हैं और उसके नाते मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का भी सम्मान और आपसी बातचीत हुई है। लेकिन बिहार के अंदर अब उनको कहें भारतीय जनता पार्टी नेता मानने के लिए तैयार नहीं है और हमको नहीं लगता है कि बिहार की जनता उनको स्वीकारने के लिए अब तैयार बैठी है।
अगर नीतीश सीएम की कुर्सी छोड़कर केंद्र में जाते हैं तो क्या तब आप लोग स्वीकार करेंगे?
देखिए, ये विषय हमारा नहीं है। मेरा विषय जो बिहार से संदर्भित है और बिहार की जनता बदलाव चाहती है, भाजपा की सरकार चाहती है।
ठीक है, आपका जवाब मैं समझ गया। सर, उधर जदयू के एमएलसी हैं राधा चरण सेठ, ईडी ने उनको गिरफ्तार किया है। इनकम टैक्स की टीम ने उनके यहाँ छापेमारी की थी फरवरी महीने में, फिर जून महीने में ईडी की टीम ने छापेमारी की, कल फिर ईडी की टीम उनके यहाँ पहुंची थी, विभिन्न ठिकानों पर छापेमारी हुई, उसके बाद उनको गिरफ्तार किया गया है। आ, आरोप लग रहा है कि अवैध बालू कारोबार में उन्होंने अरबों की संपत्ति अर्जित की, टैक्स चोरी की।
देखिए, हम तो सब दिन कह रहे हैं कि राजद और जदयू के सत्ता संरक्षित बालू, दारू और जमीन घोटाला हो रहा है। ये बड़े बड़े माफिया अब राजनीति में प्रवेश कर चुके हैं और राजनीति में उनका संरक्षण मिल रहा है और खुल करके आज बालू के नाम पर जिस तरह से नरसंहार हो रहा है, हत्या, अपहरण, लूट, बलात्कार का इन माफियाओं के देखरेख में खेल शुरू हो रहा है, तो संवैधानिक संस्था अपनी काम कर रही है तो बेचैनी क्यों बढ़ रही है? जब आप कहते हैं कि हम संरक्षण नहीं करते हैं तो संवैधानिक संस्था काम करती है, माननीय न्यायालय निर्णय करेगा। परेशान क्यों हैं? डरे हुए, घबराए हुए लोग ये लोग हैं। लगता है कि हमारे गर्दन पर भी हाथ पड़ेगी, इसलिए ये व्याकुलता में कुछ भी बयान दे देते हैं।
आप क्या ऐसा लगता है कि आपके नज़र में आपको, आपका ये कहना है कि लगातार यहाँ पे अवैध बालू का कारोबार हो रहा है, आपको लगता है और भी महागठबंधन के नेता संलिप्त हो उन पर भी कार्रवाई होगी?
देखिए, आप देख लीजिए कि बारू में कौन कौन माफिया है, किस तरह से पटना में दिन दहाड़े हत्या करने वाले के घर कुर्की जब्ती होती है, महीनों लग जाते हैं कुर्की जब्ती में और उसकी गिरफ्तारी नहीं होती है। वो सत्ता के संरक्षण में सत्ता के द्वार तक बैठते हैं, पहुँचते हैं, जाँच की भी मांग करते हैं, जाँच नहीं होती है, कोई संज्ञान नहीं लेता है। तो सच्चाई तो है कि इन बालू माफियाओं का एक बड़ा नेटवर्किंग है, इसमें बड़े बड़े लोग सम्मिलित हैं और एक बड़ा खेल है।
उसका पर्दाफाश होगा।
खुलासा तो होगा ही।
एक आखिरी सवाल सर, मुजफ्फरपुर में एक बड़ा हादसा हुआ है, नाव पलटने से हादसा हुआ है, उसमें कहा जा रहा है तीस लोग सवार थे, जिसमें ज्यादा स्कूली बच्चे थे और महिलाएँ थीं। अभी जो जानकारी मिल रही है कि उन्नीस बीस लोगों को रेस्क्यू करके बाहर निकाला गया है, लेकिन दस बारह लोग अब भी लापता हैं।
देखिए, बड़ा ही दुखद दुर्भाग्यपूर्ण ये घटना है। उन वो बच्चे अपने भविष्य को बचाने के लिए, अपने भविष्य बनाने के लिए समय पर विद्यालय जा रहे थे और दुर्भाग्य है कि आज भी हम आजादी के 75 वर्षों के बाद 33 वर्ष जिस व्यक्ति के जिम्मे शिक्षा विभाग रहा, बड़े भाई श्रीमान लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार जी, आज <clears throat> आप प्राथमिक विद्यालय, मध्य विद्यालय, उच्च विद्यालय, हर गाँव के अंदर ये व्यवस्था बनती, हर गाँव के अंदर कहीं न कहीं ये माहौल बनता तो बच्चे को नदी पार करना नहीं पड़ता और आपके पदाधिकारी सजग होते। आज आप मुजफ्फरपुर में मौजूद हैं, हस्तिनापुर के गुलाम आपकी सेवा में लगे हुए हैं। नाव पर ओवरलोडिंग है इस तरह से और सुरक्षित नाव से इतनी बड़ी घटना का अंजाम देना, और ये यहाँ की घटना संजोग है, कई जगह इस तरह के लाचारी बेबसी में अभिभावक अपने बच्चों को पढ़ने के लिए भेजते हैं, क्योंकि जहां जहां विद्यालय उच्च विद्यालय बनाए भी हैं पंचायत में, न शिक्षक है, न भवन है, न पेयजल की सुविधा है, न बैठने की व्यवस्था। <clears throat> शिक्षा व्यवस्था पूरी अराजकता का शिकार है और दुखद दुर्भाग्य है कि आज बच्चे यहाँ से पलायन करते हैं। लेकिन ये घटना सबको अंदर से मर्माहत किया है और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से उम्मीद है संजोग से मुजफ्फरपुर में है, वो जाएँगे, उस पीड़ित परिवार के हालचाल लेंगे और इस घटना को संज्ञान में लेके लेंगे कि जाते जाते कम से कम सात निश्चय और जल जीवन हरियाली में लूट की छूट की वातावरण जो बनाए, इतने पैसे से हर गाँव में विद्यालय बन जाता, शिक्षक की बहाली हो जाती, बैठने का और पेयजल और शौचालय की व्यवस्था हो जाती। लेकिन दुर्भाग्य है कि ये बड़े भाई छोटे भाई शैक्षणिक वातावरण को ये चरवाहा विद्यालय के पैटर्न पर ही लेके चलना चाहते हैं।
तो ये थे तमाम मसलों पर हमसे बातचीत करते हुए नेता प्रतिपक्ष Vijay Sinha. कैमरा पर्सन विशाल राय के साथ शशांक कुमार, ABP news, पटना।